सब्सक्राइब करते हैं कि वीचेन है क्या वीचेन एक सप्लाइचेन है जो पौवर्ड है ब्लॉगचेन के द्वारा यह लॉच्छ हुआ था जून 2016 में चाइना के अंदर अब आपके माइड में सवाल आ रहा होगा कि यह सप्लाइचेन क्या होता है तो मैं आपको एक एकजामपल के जरी समझाता हो कि यह सप्लाइचेन क्या होता है एक प्रोडक्ट आपके पास आने से पहले जिस जिस चैनल के थ्रू होके आता है वो पूरा जो फ्लो होता है उसको को हम supply chain बोल सकते हैं, यह जो supply chain है यह basically क्या काम करती है, इसका main aim है distributor governance करना और internet of thing को use करके supply chain को manage करना और supply chain में जो problem आती है उनको manage करना या पुरी तरह से खतम कर देना वीचेन अपने users को access देता है कि आप अपने product को manufacturing से लेकर आप तक पहुचने तक सब कुछ trace कर सकते हैं और इस tracker की help से आप अपने product को monitor कर सकते हैं जब तक product आप तक नहीं पहुचे वीचेन एक ऐसे tool की तरह काम आ सकती है जो decrease कर देती है supply और consumer के बीच के barrier को और इसी सब barrier की वज़र से बहुत सारी बड़ी company को billions of dollars का loss होता है every year एक estimate के हिसाब से 2.3 trillion dollar के loss को बचाया जा सकता है वीचेन के help से वीचेन price prediction 2021 वीचेन को एक अलग angle से देखा जाय तो ये cryptocurrency की market में एक बहुत ही ज़्यादा young project है और इसकी evolution की changes बहुत ज़्यादा increase हो जाती है 2018 के launch के बाद से वीचेन ने एक बवी तक बहुत अच्छा growth हो किया है इसको कहीं ज़्यादा दिन नहीं हुए किसी भी exchange में list हुए 2018 में जब इस currency को launch किया गया तो ये trade कर रहा था between 0.02 dollar to 0.062 dollar के बीच में और वीचेन को बहुत कम time लगा इस range को range से निकल के एक अच्छे खासे range में trade करना है और अगर आज की date की बात की जाए तो वीचेन between 0.12, 07 to 0.1412 और अगर Indian currency में बात की जाए तो 9.38 to 10.30 के बीच में trade होता है और इसके historical data और fundamentals को देख के ये तो बहुत जादा possible हो जाता है कि ये trade करेगा between 0.56 dollar से लेके 0.78 dollar के बीच में and the end of 2021 तो चलिए अब हम आ गए है coin market cap के उपर और यहाँ पर हम बात करते हैं वीचेन की तो जो वीचेन की rank चल रही है वो चल रही है 21 पे और एक नए coin की इतनी अच्छी rank आना बहुत बड़ी बात होती है 7.62 इसकी price चल रही है और 6.02 परसेंट का loss चल रहा है आज की price में इसकी circulating supply की बात करे तो वह है यह 64.32 billion और maximum supply है 86.712 million और जो इसके अगर 24 hour price changes की बात करे तो उसमें थोड़ा loss चल आ है 6.02 और minimum price है 24 hour की 7.10 और maximum है 8.11 और यह इसके अगर grab की बात करे तो आज शुरू हुआ था 8 रुपीज से और नीचे नीचे जा आके आज 6 रुपे तक यह आ गया है और फिर प्राप WeChain का all data तो अभी यहां पर सो नहीं हो रहा है और तो बस यही थी आज के बारे में WeChain की बात तो अगर आपको यह वीडियो वगर पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक कर देना हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना अगर आपको crypto market को लेकर किसी भी तरह का कोई भी प्रॉब्लम या पि कोई भी चीट फेस कर पड़नी पा रही है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं हमारे इस्टाग्राम की आईडी आपको डिस्क्रिशन में लिंक मिल जाएगा हमें कमेंट आपको वहां पर मैसेज कर सकते हैं मैं आपको जरूर रिप्लाई दूंगा अगर आ आज का यहीं तक था इस वीडियो को लाइक कर देना हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना थैंक्यू सो मुच